So so, आपके वॉच में इसको इंस्टॉल करने के लिए जो भी आप वाटर ड्रिंकिंग कहूँ या सेडेंटरी जो भी आप सेट करना चाहते हैं उसके लिए आपको अपने वॉच में ऑप्शंस नहीं मिलती हैं। इसके लिए फॉलो आउट करना है आपको, यहाँ पे चेकआउट करना है इसके एप्लीकेशंस को, ठीक है। इसके एप्लीकेशंस पे जैसे ही आप यहाँ पे सेटिंग्स ऑप्शंस में आएंगे तो यहाँ पे आने के बाद क्या है कि मिडिल में जो आपको ऑप्शंस मिलती है जहाँ पे आपकी वॉच दिखाती है कनेक्टेड, वहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलते हैं जहाँ पे एक ऑदर्स की ऑप्शंस है। ऑदर्स पे क्लिक करने के बाद जो है आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं वाटर ड्रिंकिंग रिमाइंडर की एक ऑप्शंस है, जिसको क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि it's recommended that you drink at least 1630 ml of water daily. तो इसको आपको यहाँ पे ऑन करना है। जैसे ही इसको ऑन करेंगे तो आपके यहाँ पे सामने कुछ और भी ऑप्शंस आ जाती हैं कि लाइक आपको कब से कब चाहिए, ठीक है। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग टाइम जो है हम यहाँ पे सुबह मॉर्निंग से ही स्टार्ट करते हैं, सेवन ए एम या फिर जो है six A M in the morning, ठीक है। एंड जो फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी की मतलब आप कितना पीना चाहते हैं, ठीक है, वो आपको यहाँ पे सेट कर लेना है कि क्या, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे मैं दो डाल दे रहा हूँ। और वाटर ड्रिंक की इंटरवल्स कितने होने चाहिए, एटलीस्ट यहाँ पे पंद्रह मिनट्स, पंद्रह मिनट्स के अंदर में हो, होनी चाहिए। और यहाँ पर आपको कितनी बार पीना है तो आप दो, तीन, दस, पंद्रह, पचास जितना भी चाहें उतना आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि ऑटोमेटिक जब भी वो टाइम आएंगी ना, देन आपको क्या करना है कि यहाँ पे ये दो मिनट या तीन मिनट जितने की भी आपकी फ्रीक्वेंसीज रहेंगी, एंड वाटर ड्रिंकिंग के जो इंटरवल्स है वो कितने मिनट्स, पंद्रह मिनट्स, तो आपको पंद्रह मिनट तक एटलीस्ट वेट कर लेना है। एंड उसके बाद जो है यहाँ पे आपके वाटर ड्रिंकिंग जो रिमाइंडर जो है आपके वॉच पे आने लगेगी।